दोस्तों अगर आप ऑस्ट्रेलिया जाना चाहते हैं तो ऑस्ट्रेलिया की इमिग्रेशन से रिलेटेड, ऑस्ट्रेलिया के वीजा से रिलेटेड एक नई जानकारी लेकर के आया हूं आप लोगों के लिए। जी हां दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया के वेस्टर्न पार्ट यानी कि वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में एक नया डामा जो है लागू किया जाने वाला है, जिसके जरिए हर साल 10,000 ओवरसीज वर्कर्स को, फॉरेन वर्कर्स को जो है फ्री में एंट्री मिल सकती है दोस्तों, और वो भी 5 साल के लिए। मैंने डामा के बारे में पहले भी बताया था दोस्तों कि एक डेजिग्नेटेड एरिया माइग्रेशन अग्रीमेंट होता है, जिसके जरिए जो है फॉरेन वर्कर्स को बुलाया जाता है उन डेजिग्नेटेड एरियाज में, ताकि लेबर शॉर्टेज को फुलफिल किया जा सके और इकोनॉमी को ग्रो किया जा सके दोस्तों। तो ओवरसीज वर्कर्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होने वाली है। अलग अलग टाइप के डामास जो है ऑलरेडी इफेक्ट में है, लेकिन ये नया डामा जो है लागू किया जाने वाला है और ऑलरेडी हो भी चुका है दोस्तों। 1 जुलाई की न्यूज़ में आपको बता रहा हूँ, थोड़ा सा लेट हो चुका हूँ, लेकिन हाँ अभी भी ये बहुत सारे लोगों के लिए नई न्यूज़ है, तो इसीलिए मैंने सोचा कि क्यों ना ये जानकारी आपको दी जाए। अगर आप इस न्यूज़ के बारे में जानना चाहते हैं, अगर आप ये जानकारी पाना चाहते हैं, अपनी तरीके से समझना चाहते हैं दोस्तों, तो आप ऑस्ट्रेलिया गवर्नमेंट की वेबसाइट पर जा सकते हैं। यहाँ पर आपको न्यूज़ वाले सेक्शन में मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं, ये देखिए ऊपर ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट लिखा हुआ है साफ साफ, और यहाँ न्यूज़ वाले सेक्शन में लिखा हुआ है new designated area migration agreement for Western Australia. ठीक है, नया डामा आने वाला है वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया के लिए। यहाँ पर लिखा है from 1 July 2024 a new statewide designated area migration agreement for Western Australia will come into effect. Already effect में आ चुका है दोस्तों 1 जुलाई से, ठीक है। तो आपको जो है मौका अभी मिल सकता है, आपको वेट करने की जरूरत नहीं है। The WA DAMA combined with WA's existing state nominated migration program will enable up to 10,000 overseas workers to settle in WA यानी कि Western Australia annually and help address critical workforce shortages in the state. जो वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया है दोस्तों, वहां पर ऑलरेडी एक स्टेट नॉमिनेटेड माइग्रेशन प्रोग्राम चलता है, उसके साथ डामा जो है लॉन्च किया जाएगा और उन दोनों को मिला करके जो है लेबर शॉर्टेज को फुलफिल किया जाएगा दोस्तों, जिसके तहत ओवरसीज वर्कर्स को हायर किया जाएगा और 10,000 ओवरसीज वर्कर्स को जो है हर साल ऑस्ट्रेलिया में मतलब वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में जो है दोस्तों हायर करके बुलाया जाएगा दोस्तों। तो ये सिर्फ वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया की बात कर रहा हूँ मैं, ऑस्ट्रेलिया बहुत बड़ा है दोस्तों, इसमें और भी आपको डेजिग्नेटेड एरियाज मिल सकते हैं और डेजिग्नेटेड एरिया माइग्रेशन अग्रीमेंट के तहत जो है आप उन एरियाज में भी वीजा के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यहां सिर्फ मैं वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया की बात कर रहा हूं, जहां पर 10,000 लोगों की एंट्री फ्री हो सकती है। मैं बार बार फ्री इसीलिए बोल रहा हूं दोस्तों क्योंकि जो है डामा के तहत एम्प्लॉयर जो आपको हायर करेंगे दोस्तों वो आपको वीजा देते हैं। वो वीजा होता है दोस्तों 482 वीजा, जिसे स्पॉन्सरशिप वीजा भी कहते हैं। साथ ही उसके 494 वीजा आपको मिल सकता है और 189 वीजा आपको जो है दिया जाता है दोस्तों। इन्हीं तीन वीजा के तहत जो है आपको डामा के अग्रीमेंट के थ्रू वहां बुलाया जाता है, ठीक है। तो अग्रीमेंट डामा होता है, लेकिन वीजा आपको ये तीन मिलते हैं और जिसके तहत आप वहां जाकर के काम कर सकते हैं ऑस्ट्रेलिया के अलग अलग एरियाज में। बहुत सारे।
क्या है, यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, डामा से रिलेटेड आपको सारी की सारी जानकारी मिल जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं डेजिग्नेटेड एरिया माइग्रेशन अग्रीमेंट के बारे में पूरी की पूरी जानकारी दी है। ज़्यादा अगर मैं बताऊं तो आपको यहाँ पर नीचे वाले ऑप्शन में जो है एक मतलब जानकारी वाला पेज मिल जाएगा दोस्तों, जहाँ पर आप जा सकते हैं। नॉमिनेटिंग पोजीशन वाला ऑप्शन है, यहाँ पर डेजिग्नेटेड एरिया माइग्रेशन अग्रीमेंट आप देख सकते हैं दोस्तों। यहाँ पर आपकी सारी की सारी जानकारी जो है पूरी हो जाएगी। जैसा कि मैंने आपको बताया था, यहाँ पर आप देख सकते हैं 482 वीजा, 494 वीजा और शायद मैंने 189 वीजा बोल दिया था दोस्तों। तो 189 वीजा नहीं होता है, उसमें 186 एम्प्लॉयर नॉमिनेटेड स्कीम के थ्रू जो है आपको बुलाया जाता है। ये तीन वीजाज होते हैं, ठीक है। इन तीन वीजा के थ्रू जो है 5 सालों के लिए आपको वहां पर बुलाया जाता है और डामा के तहत आपको काम करने का मौका दिया जाता है। मैं आपको सिंपल भाषा में समझाऊं तो ऑस्ट्रेलिया है, ऑस्ट्रेलिया में लेबर शॉर्टेज पड़ रही है, अलग अलग जगह पे अलग अलग रीजन्स में जो है लेबर शॉर्टेज पड़ रही है। तो उन रीजन में एम्प्लॉयर जो भी होगा, सपोज उस रीजन में जो भी कंपनी होगी, उस रीजन की कंपनी जो है डायरेक्टली फॉरेन वर्कर्स को हायर नहीं कर सकती है। डामा अग्रीमेंट के थ्रू जो है वो पहले DAR को कॉन्टैक्ट करेंगे, यानी कि उस एरिया, उस रीजन के जो है जो हेड होते हैं, जो रिप्रेजेंटेटिव होंगे, उन रिप्रेजेंटेटिव को कांटेक्ट करेंगे। जैसे सपोज दिल्ली का हेड कौन माना जाता है अभी, केजरीवाल को कह सकते हैं आप, या फिर यहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नमेंट को गवर्नर को कह सकते हैं दोस्तों। तो एक टाइप से वो हेड हो गए। तो एम्प्लॉयर क्या करेंगे, वो कंपनी वाले क्या करेंगे, पहले सीएम या फिर लेफ्टिनेंट गवर्नमेंट को मतलब कांटेक्ट करेंगे, या कह सकते हैं स्टेट गवर्नमेंट को जो है कांटेक्ट करेंगे, और उसके बाद उन्हें बताएंगे कि भैया देखो मेरे को ज़रूरत है लोगों की, इन इन जो जॉब्स के लिए जो है मेरे को बंदे नहीं मिल रहे हैं, ऑस्ट्रेलिया के परमानेंट सिटीजन नहीं मिल रहे हैं, तो मेरे को फॉरेन वर्कर्स को हायर करना है। तब आपको जो है मौका दिया जाएगा कि ठीक है जाओ हायर करके आओ, जिसको हायर करना है कर लो। अगर आपको जानकारी नहीं लेने आ रही है दोस्तों तो आप हमारे चैनल पर अवेलेबल ये वीडियो देख सकते हैं, यहाँ पर आपको जो है सारी की सारी जानकारी मिल जाएगी। ये वीडियो पे जो है मैंने सब कुछ एकदम इलेबोरेट करके बताया। अपने लिए एक सही एम्प्लॉयर ढूंढना है और एम्प्लॉयर मिल गया तो वो फ्री में आपको जो है स्पॉन्सर्ड वीजाज वगैरह देंगे और आपको जो है ऑस्ट्रेलिया बुलाएंगे दोस्तों। आपको जो है कोई खर्चा नहीं करने वाला है, लगने वाला है दोस्तों। लेकिन हाँ, उसके लिए आपको जॉब ढूंढनी पड़ेगी उन एम्प्लॉयर्स के अंडर, और जॉब के लिए अप्लाई करते रहना पड़ेगा और CV Cover Letter भेजते रहना पड़ेगा, तब भी उनको पता भी चलेगा कि भैया हाँ ऐसा कोई बंदा है इंडिया में जो जॉब ढूंढ रहा है, ठीक है। तो CV Cover Letter भेजते रहिए ऐसी कंपनीज ढूंढ ढूंढ के। CV Cover Letter नहीं है ऑस्ट्रेलियन फॉर्मेट का तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं नीचे दिए गए WhatsApp नंबर पे। हमसे एक प्रोफेशनल CV Cover Letter बनवाइए आज ही, और आज ही अप्लाई करना चालू कीजिए दोस्तों। बहुत ही कम दाम में बना करके आपको देंगे। आज ही कॉन्टैक्ट करें और हाँ जल्दी से जल्दी अप्लाई करते रहें। मिलते हैं अगली वीडियो में दोस्तों एक नई टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।